जैसा कि आप सभी जान ही रहे हैं कि यहाँ पर India post payment bank का अब CSP branch अब सभी पोस्ट ऑफिस में हो गया है। तो CSP branch ऑफिस का यहाँ पर मिल रहा है, जैसे यहाँ पर India post payment bank का CSP branch अब मिल रहा है।
पोस्ट अब
CSP branch लेने के लिए आपको डॉक्यूमेंट क्या-क्या होने चाहिए, कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट कंप्लीट करना होगा और कहाँ से आपको CSP branch मिलेगा, इसका मैं संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। साथ ही साथ मैं यहाँ पर अगर आपका CSP branch मिल जाता तो आपको, आपको मैंने कुछ दिन पहले ही आपको एक पोस्ट दिया था जिसमें आपको वीडियो बनाकर बताया था आधार कार्ड सुधार करने के लिए या मोबाइल नंबर लिंक करने के लिए, इसमें वेबसाइट दिया गया था। तो आप अगर सीएसपी ले लेते हैं तो आपको यहाँ पर आधार कार्ड का भी वर्क मिल सकता है। तो उसके लिए पहले आपको सीएसपी लेना होगा। सीएसपी लेने के लिए क्या-क्या आपको कैटेगरी होना चाहिए, आपके पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट होना चाहिए, संपूर्ण जानकारी मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो को बिना स्किप हुए ज़रूर देखिएगा ताकि आपको समझ में पूरी तरह से डॉक्यूमेंट आए कि आपको क्या-क्या लगना है।
मैं यहाँ
यहाँ पर एक वेबसाइट ओपन किया हूँ easy to net dot com. यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर आपको सारा डिटेल आपको जॉब से रिलेटेड, साथ ही साथ में आपको यहाँ पर किसी भी पोस्ट के बारे में या किसी भी तरह के जॉब से रिलेटेड आपको सारा नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। साइबर कैफे वाले होंगे तो इस वेबसाइट को ज़रूर विजिट करेंगे। तो यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना हो कि आपको नीचे स्क्रॉल करना है और इसमें आपको मैं बता दे रहा हूँ कि इसमें आपको कैसे मिलेगा आपको और CSP branch. यहाँ पर आप, आपको आर्टिकल दिया गया है, आप आर्टिकल का पूरा वीडियो पॉज करके रीड कर सकते हैं या वेबसाइट पर जाकर आप रीड कर सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है इंडिया पोस्ट बैंक, बैंक का फ्रेंचाइजिंग क्या है, यहाँ पर आप समझ सकते हैं अपने आप खुद से। और नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर दिया गया ऑफिस की फ्रेंचाइजिंग के लिए व्यक्ति कौन-कौन से व्यक्ति इसमें ले सकते हैं।
पोस्ट इंडिया
जैसे कहने का मतलब कि व्यक्ति सेवानिवृत्त बैंक कर्मचारी हो या बैंक कर्मचारी से रिटायर हो चुके हैं या सेवानिवृत्त शिक्षक हो या सरकारी कर्मचारी हो या पूर्व सैनिक होंगे तो वो ले सकते हैं। इंडिविजुअल पब्लिक कॉल ऑफिस यानी पीसीओ हो ऑपरेटर होंगे तो वो भी ले सकते हैं। किराना स्टोर, मेडिकल वाले होंगे या उचित दुकान वाले होंगे तो उनको यहाँ पर मिल सकता है। भारत सरकार द्वारा बीमा कंपनी, लघु बचत योजना वाले एजेंट होंगे उनको भी मिल सकता है। व्यक्तिगत पेट्रोलियम पंप के मालिक होंगे तो उन्हें भी मिल सकता है। यहाँ पर बड़ी सी बात यहाँ पर आती थी यहाँ पर सीएससी के बारे में, यानी कॉमन सर्विस सेंटर। जिनके पास सीएससी सर्विस है यानी कॉमन सर्विस सेंटर है सीएससी, तो उनको ज़रूर मिलेगा। यहाँ पर ब्राउजिंग सेंटर, भोजनालय चलाने वालों को भी मिलेगा। अच्छे से संचालित समूह सहायता अगर भत्ता अगर वाले होंगे तो उनको भी मिलेंगे। इसी तरह से अन्य व्यवस्थाएं दिया गया है। तो यहाँ पर आपको जी एस, जिनको C S C R D है यानी सी एस सी जो चलाते हैं उनको यहाँ पर खुशखबरी है कि उनको आपको मिलेगा। इनमें से कोई एक भी अगर होंगे तो उनको मिल जाएगा। जैसे आप सी एस सी वाले होंगे तो सी एस सी वालों को मिल जाएगा, पेट्रोल पंप के मालिक वगैरह कुछ होंगे तो उस आपको मिल जाएगा।
तो यहाँ पर आपको ज़्यादातर ज़्यादा यहाँ पर सीएससी वालों को यहाँ पर अच्छी खबर है कि यहाँ पर सीएससी वालों को ज़रूर मिलेगा। यहाँ पर नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद आपको बताया गया है आपको क्या क्या होना चाहिए। यहाँ पर आप पूरी तरह से रीड पाएंगे कि India post payment bank के लिए लेने के लिए आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या आपके पास होना चाहिए।
यहाँ पर आप देख कर सकते हैं।
पहले जैसे यहाँ पर आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, और अगर पैन कार्ड नहीं है तो फॉर्म सिक्सटीन लगाएंगे। आपके पास पैन कार्ड तो लगभग व्यक्ति के पास होता ही है, तो पैन कार्ड होगा। इंडिविजुअल आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए आपके पास। एजुकेशनल सर्टिफिकेट मैट्रिक, इंटर या ग्रेजुएशन तीनों में से कोई होंगे तो चलेगा, या तीनों होंगे तो और बेटर होगा। यहाँ पर सीएससी सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये ऑप्शनल है, अगर होगा तो आप दे सकते हैं, नहीं तो छोड़ सकते हैं। लेकिन अगर सीएससी वाले हैं आप तो आप देंगे यहाँ पर, आपको ज़्यादा बहुत बेहतर रहेगा। आपको उम्मीद 99% रहेगा कि आपको C S P C S P branch यहाँ से मिल जाएगा। यहाँ पर आएंगे और इसके आगे बैंक पासबुक होना चाहिए, या आपको अकाउंट का स्टेटमेंट या कैंसिल चेक होगा तो चलेगा। इलेक्ट्रिसिटी बिल होना चाहिए, शॉप रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, पुलिस करेक्टर सर्टिफिकेट यानी कहने का मतलब कि आपको चरित्र प्रमाण पत्र होना चाहिए। इसके बाद I I B F business corporation certificate होना चाहिए। तो इसके बारे में आपको यहाँ तक आपको डॉक्यूमेंट के बारे में समझा दिया हूँ।
I I B F business corporation certificate होना चाहिए। साथ ही साथ में आपके पास आपकी दुकान या संस्था का लेटीट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड नंबर होना चाहिए, फोटो, आपको पासपोर्ट साइज, इसके बाद ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर।
अधिक जानकारी के लिए आपको नियरेस्ट आपको ब्रांच में कांटेक्ट करें, करेंगे और जो भी कांटेक्ट करने के बाद आपको मांगा जाएगा डॉक्यूमेंट आपको देना होगा। वैसे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट के बारे में मैं पोस्ट ऑफिस गया था, पोस्ट ऑफिस के पास में क्या क्या डॉक्यूमेंट लगना था। जैसे यहाँ पर दिखाया था Aadhaar card, PAN card, educational certificate, post bank passbook या cheque, CSC certificate, business, ये सब मैंने आपको पहले ही बता दिया है। इतने सारे डॉक्यूमेंट आपको लगने वाले हैं।
इसके बाद
आपको क्या करना है कि आपको जैसे कि आपको CSP branch मिलेगा अगर India post payment bank का, तो आपको क्या क्या कर सकते हैं। जैसे पोस्ट ऑफिस बैंक में आपको न्यू अकाउंट ओपन कर सकते हैं, पैसा निकाल सकते हैं, पैसा जमा कर सकते हैं और स्टाम्प सेल जो होता है वो बेच सकते हैं, सेल कर सकते हैं। इसके बाद एनी अदर सर्विस जो इंडिया पोस्ट बैंक में दिया जाता है वो आप काम कर सकते हैं।
इसके बाद आप
आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद आपको जो भी सर्विसेज है आपको कैसे कैसे क्या आपको डॉक्यूमेंट आपको अप्लाई करना हो, जो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा यानी कि आपको ब्रांच मिलेगा। तो यहाँ पर आपको नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको दिया हुआ है ऑफिशियल वेबसाइट। ऑफिशियल वेबसाइट पर आप क्लिक here पर क्लिक करेंगे। वैसे लिंक मैं आपको इसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जहां से इस वाले वेबसाइट पर आप डायरेक्ट यानी India post payment bank का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर चले आएंगे। जो ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर आप विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे आएंगे और नीचे आने पर आपको जो भी मैंने सर्विस समझाया है पिछली बार वो वाला सभी सर्विस यहाँ पर समझाया गया है जिनको जिनको मिलेगा।
यहाँ के बाद आप
इसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर एक क्लिक है टू डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर क्लिक करना हो। यहाँ पर आप, आपका, आपका एप्लीकेशन पर एप्लीकेशन डाउनलोड हो चुका है।
मेरे यहाँ डाउनलोड
और एप्लीकेशन डाउनलोड होने के बाद आपको इस तरह से पेज आएगा। यहाँ पर आपको एक फ़ोटो लगाना है, यहाँ पर न्यू वाले पर क्लिक कर लेना है, यानी चेक बॉक्स कर लेना है। इसको प्रिंट करने के बाद आपको सभी डिटेल ये लगाना है। आपको जो जो डिटेल इसमें लिखा हुआ है वो आपको भर लेना है। भरने के बाद आपको जिसके पास पैन कार्ड नहीं होगा फॉर्म सिक्सटीन यहाँ से भरेंगे और यहाँ पर सभी डिटेल दिया गया है, इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट आप लगा सकते हैं।
और अपने नियरेस्ट ऑफिस में जाएंगे, आपका जो पोस्ट ऑफिस होगा वहाँ पर जाकर विजिट करके ये डॉक्यूमेंट प्रिंट कराकर सभी डिटेल भर कर आपको जमा करना होगा। और जो वहाँ पर आपको एक मैनेजर होंगे जो India post payment bank का, उनसे आपको कांटेक्ट करना होगा। उनको आपको ये सब डॉक्यूमेंट जमा करना होगा और वहाँ पर जो भी सर्विसेज हो आपको सीएसपी के लिए आपको दिया जाएगा। आपको कैसे पता करना हो कि आपको, मैं आपको अपने सर्विस में मैं कहाँ पर ये पोस्ट ऑफिस का मैं दे सकता हूँ कि मेरा पोस्ट ऑफिस का मेन ब्रांच कहाँ है, मैं कहाँ जाकर जमा कर सकता हूँ। तो सभी के ज़िले ज़िले में आपको रहता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आपको सर्च करना है। तो आपको क्या करना है कि फिर से बैक आना है। बैक आने के बाद थोड़ा सा ऊपर जाए, यहाँ पर लिखा हुआ है सर्कल एंड ब्रांचेज, इस पर क्लिक करेंगे। और क्लिक करने के बाद आपको बिहार के हर एक ज़िले में, यानी कि आप जिस भी आप स्टेट से होंगे उस स्टेट का नाम चुनाव करना है। जैसे मैं यहाँ पर बिहार से हूँ तो यहाँ सिलेक्ट स्टेट पर आऊँगा और यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर बिहार पर सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद बिहार में जितने भी पोस्ट ऑफिस बैंक होंगे यहाँ पर आपको सभी डिटेल दिखाएगा। जैसे मैं औरंगाबाद जिला से हूँ तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर औरंगाबाद लिखा हुआ है ब्रांच यहाँ पर, और इस वाले ब्रांच में जाएंगे और यहाँ पर हमें डॉक्यूमेंट को जमा करना होगा। यहाँ पर आपको, आप चाहेंगे अगर मेल के माध्यम से हो जाए तो मेल के माध्यम से आपका उम्मीद कम है मिल पाएगा। इसलिए आपको क्या करना हो, जो डॉक्यूमेंट मैंने फॉर्म बताया उस फॉर्म को भरकर आपको नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस में जाकर जमा करना है और जमा करने के बाद खुद से वहाँ पर कुछ समझ लेना है। आपको जितना जल्दी जाएंगे उतना जल्दी आपका ब्रांच मिलेगा। अगर आपको पहले से भी अगर किसी को अगर दे दिए होंगे ब्रांच तो आपको उम्मीद कम है मिलना। इसलिए आप जल्द से जल्द इस वीडियो को पूरी कंप्लीट वॉच करके इसमें जो समझाएगा वो समझ लें और डॉक्यूमेंट को प्रिंट करके और अपना डॉक्यूमेंट सभी अपने नियरेस्ट ब्रांच में जाकर जमा कर दें और वहीं पर आपका सारा सर्विसेज मिल जाएंगे। तो यही थी छोटी सी अपडेट। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। मन में और भी सवाल होगा तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।